हेलो एवरीवन, मैं हूं Kirron Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 8 मार्च से लेकर 13 मार्च तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the high priestess and emotional loss. और देखिए सबसे पहली बात, ये दोनों ही कार्ड्स इमोशंस की बात करते हैं, सेंटिमेंट्स की बात करते हैं। तो इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों के साथ, लोगों के साथ, सिचुएशंस के साथ बहुत ज़्यादा अटैच हो रहे हैं, या फिर मैं कह सकती हूँ कि बहुत इमोशनल, बहुत सेंटिमेंटल आप हो रहे हैं। कहीं एक लॉजिकल प्रैक्टिकल अप्रोच इस वीक मिसिंग दिख रही है। और मैंने हमेशा कहा है लियोस की बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि हम हार्ट और माइंड का बैलेंस रखें। तो इस चीज़ की चेकिंग इस वीक आप ज़रूर करें। और देखिए स्पेसिफिकली देखें तो यहाँ पे इमोशनल लॉस का कार्ड कहीं इमोशनली लो फील करने की बात करता है, कहीं एक उदासी, एक परेशानी की भी बात करता है। और यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन ये कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ें आपके हिसाब से नहीं हो रही हैं और आप बहुत ज़्यादा उन्हीं चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं और इसीलिए कहीं आप इमोशनली लो भी फील कर रहे हैं। और हो सकता है कि इसी वजह से या अदरवाइज़ भी आप बहुत एक्टिवली चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, आप बहुत एक्टिवली अगेन किसी भी चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। तो देखिए थोड़ा सा पॉज लेके चीज़ों को समझना और you know एक इंट्रोस्पेक्टिव मोड में रहना बहुत अच्छी बात होती है। लेकिन अगर इन the process हम इमोशनली लो फील कर रहे हैं, हम उदास हो रहे हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इन्हीं एनर्जीज़ में से हम अपने आप को बाहर निकालें, हम एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड अपने लिए लेकर आएँ, जो चीज़ें हमारी लाइफ में अच्छी चल रही हैं हम उन पे फोकस करें। और देखिए अदरवाइज़ हम हाई प्रीस्टेस के कार्ड को देखें तो आप इम्पल्सिव नहीं हो रहे हैं, आप जल्दबाजी नहीं कर रहे हैं, आप बहुत ही विजडम के साथ हर चीज़ को डील करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं, और आप खुल के अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं, अपनी बात आप खुल के जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनसे नहीं कहते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the star and deception and envy. तो देखिए दोनों ही कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज की बात करते हैं। स्टार का कार्ड कहीं होप की बात करता है, उम्मीद की बात करता है, पॉजिटिविटी की बात करता है, कंफ्यूजन कॉज में भी एक लाइट, एक डायरेक्शन के मिलने की बात करता है। और डिसेप्शन एंड एनवी का कार्ड कहीं अनफेयर एनर्जीज, कहीं इनजस्टिस किसी लेवल पे महसूस करने की बात करता है। तो देखिए दोनों कार्ड्स को कंबाइन करें तो सरफेस लेवल पे हो सकता है कि एक्सटर्नली कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं जिसकी वजह से एक पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में आ रही है, एक उम्मीद, एक होप जाग रही है, आप बहुत बेटर महसूस कर रहे हैं, लेकिन मन ही मन आप you know again मैं कहूँगी या मैं कह सकती हूँ कि साथ ही साथ आप एक अनफेयर एनर्जीज भी महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ये सबके लिए डिफ़र कर सकता है क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ लियोस के लिए हो सकता है कि भाई आप किसी सिचुएशन में किसी इंसान के साथ बहुत ज़्यादा ऑनेस्ट नहीं रहे, या मैं कह सकती हूँ कम्प्लीटली ऑनेस्ट नहीं रहे, और इसीलिए एक अनफेयर एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं। और कुछ लियोस के लिए हो सकता है कि कोई इंसान आपके साथ उतना ऑनेस्ट नहीं रहा, डिसऑनेस्ट रहा, अनफेयर रहा, और इसी वजह से एक you know बहुत ग्रेट फीलिंग आप नहीं महसूस कर रहे हैं। मैं कह सकती हूँ कि आप कहीं किसी लेवल पे एक परेशानी महसूस कर रहे हैं। और हो सकता है लियोस आप या फिर जो भी लोग आपके आसपास हैं वो भी थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, तो थोड़ा सा कॉशियस रहना, कॉन्शियस रहना पर्सनल फ्रंट में इस वीक बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड जो भी अनफेयर एनर्जीज़ हैं उनसे भी आप अपने आप को ज़रूर बाहर निकालें, क्योंकि देखिए जो हो गया उसको हम किसी भी सूरत में किसी भी हालत में नहीं बदल सकते हैं। और जब बहुत ज़्यादा हम उन्हीं एनर्जीज़ पे फोकस करते हैं तो हम अपनी लाइफ में सिर्फ़ और सिर्फ परेशानी लेकर आते हैं। तो इस चीज़ की चेकिंग आप करें और जो भी एक पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में आ रही है आप उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करें। आप कहीं you know again मैं कहूँगी जो भी अच्छी चीज़ें हैं उनके ऊपर ज़्यादा अटेंशन दें। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए जस्ट ब्रीथ का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक आप बहुत अगेन एक्टिवली किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व ना हो, आप बहुत ज़्यादा you know किसी भी चीज़ में पार्टिसिपेट ना करें। और देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में तो आपकी ऐसी एनर्जीज दिख ही रही हैं, क्योंकि हाई प्रीस्टेस का कार्ड भी कहीं चीज़ों से विड्रॉ करने की बात करता है, कहीं एक बैक सीट लेने की बात करता है।
तो ऐसा बहुत सारे लियोज अगेन मैं कहूँगी करते हुए दिख रहे हैं। जो नहीं कर रहे हैं उनके लिए जसप्रीत का कार्ड कहता है कि आप कंप्लीट यूनिवर्स पे सरेंडर करके, कंप्लीट यूनिवर्स पे ट्रस्ट करके जो भी चीज़ें हो रही हैं उनको एक्सेप्ट करते रहें। क्योंकि बहुत बारी होता है लियोज कि अगेन हमारी लाइफ में हमारे हिसाब से चीज़ें नहीं हो रही होती हैं, हम बहुत परेशान होते हैं, लेकिन जब आगे जाते हैं तो हमें वो चीज़ें जो हमारे हिसाब से नहीं हो रही होती हैं वो समझ में आती हैं, हम डॉट्स को कनेक्ट कर पाते हैं और हमें हर चीज़ का एक you know meaning समझ में आना शुरू हो जाता है। तो नटशेल में अभी जो भी चीज़ आपको समझ में नहीं आ रही है, परेशान कर रही है, ट्रस्ट मी, आगे जाके यही चीज़ आपकी लाइफ में बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज लाने वाली है। तो आप बियॉन्ड द पॉइंट परेशान ना हो, यूनिवर्स पे ट्रस्ट करें और सरेंडर मोड में रहें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से रेड कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया या कितना आप कनेक्ट कर पाए।